नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहाँ पर आपके लिए लेकर आ गए हैं पिछले 30 साल से भारत के सभी एग्जाम में बार-बार पूछे गए gk के क्वेश्चन। दोस्तों, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें gk आएगा और ये जो क्वेश्चन है इनमें से क्वेश्चन आपको फंस सकते हैं, 100% गारंटी है। इनमें से कई क्वेश्चन आपको फंस सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, अच्छे से देखिए और कोशिश करिए। यदि दो चार क्वेश्चन भी इसमें से आ गए तो आपके पास होने फेल होने में सिर्फ दो चार नंबर का ही फर्क होता है। ईमानदारी बरतिए जिसको एग्जाम निकालना हो, बाकी तो छोड़ ही दीजिए। और सुपर फास्ट स्पीड में वीडियो रहेगा हमारे चैनल पर, कम समय में ज्यादा क्वेश्चन कराए जाते हैं, तो चैनल से जुड़ जाना। अभी नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया है। gk अच्छी करना चाहते हो, स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, कम समय में अपना समय बचाना चाहते हो, तो चैनल को नीचे दिए गए बटन को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। पहला क्वेश्चन देखो, जबलपुर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो जबलपुर जो बसा हुआ है ये नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी नर्मदा नदी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वाइचुंग भूटिया का संबंध किस खेल से है? तो वाइचुंग भूटिया जी ये आपके फुटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी फुटबॉल राइट आंसर है। कमेंट करके बताइए हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या किस खेल से संबंधित है? आप लोगों ने नाम सुना होगा हार्दिक पांड्या का। कमेंट करके बताइए कि हार्दिक पांड्या किस खेल से संबंधित है। भारत में तंबाकू की खेती किसने प्रारंभ की थी? तो भारत के अंदर तंबाकू की खेती पुर्तगालियों ने स्टार्ट की थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पुर्तगालियों ने तंबाकू की खेती भारत में स्टार्ट की थी। गोवा किस नदी के किनारे स्थित है? तो जो गोवा है ये आपका पड़ता है मांडवी नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर बी मांडवी नदी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अदीना मस्जिद कहां पर स्थित है? तो अदीना मस्जिद फेमस ये आपकी पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल में है अदीना मस्जिद। शांति निकेतन का संबंध किस व्यक्ति से है? तो शांति निकेतन जो है ये रविंद्रनाथ टैगोर जी से संबंधित है। Option number A Rabindranath Tagore ji right answer है। क्रिकेट खेल में विकेटों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो क्रिकेट के खेल में विकेटों के बीच की जो दूरी होती है 22 गज होती है। ऑप्शन नंबर ए 22 गज राइट आंसर है। <clears throat> बाउल किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य है? तो जो बाउल है ये पश्चिम बंगाल का प्रमुख लोक नृत्य है। Option number D Paschim Bengal right answer है। चेचक रोग किसके कारण होता है? तो आपका जो चेचक रोग होता है ये विषाणु से फैलने वाला रोग है। ऑप्शन नंबर बी विषाणु से होता है चेचक रोग। ओरेविले स्थल का संबंध किस व्यक्ति से है? तो ओरेविले स्थल ये अरविंद घोष जी से संबंधित है। Option number C Arvind Ghosh ji right answer है। निम्न ब्याज दर वाला ऋण क्या कहलाता है? तो कम ब्याज दर वाला ऋण सुलभ ऋण कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी सुलभ ऋण राइट आंसर है। आनंद भवन का संबंध किस व्यक्ति से है? तो आनंद भवन ये जवाहरलाल नेहरू जी से संबंधित है। Option number C Jawaharlal Nehru ji right answer है। जमशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो आपका जमशेदपुर ये स्वर्ण रेखा नदी के किनारे अवस्थित है। ऑप्शन नंबर सी स्वर्ण रेखा नदी राइट आंसर है। लखनऊ शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो लखनऊ शहर आपका गोमती नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी गोमती नदी राइट आंसर है। मुगल शा-, शासन में मनसबदारी प्रथा का प्रवर्तन किसके द्वारा किया गया था? तो आपकी जो मनसबदारी प्रथा थी मुगल शासन में, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, अकबर के द्वारा मनसबदारी प्रथा का प्रारंभ किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। <clears throat> नागालैंड राज्य कब बना था? तो जो नागालैंड है आपका, ये सन उन्नीस में राज्य बना था, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस राइट आंसर है। कमेंट करके बताइए, भाषाई आधार पर सबसे पहला राज्य कौन सा बना था? भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य कौन सा बना था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। भारत के किस महान खिलाड़ी के जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो भारत के कौन से खिलाड़ी थे ऐसे? राइट आंसर हो जाएगा मेजर ध्यानचंद। इनके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। Option number B major Dhyanchand प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब की गई थी? तो आपका जो विजयनगर साम्राज्य था इसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में की गई थी। ऑप्शन नंबर सी चौदहवीं शताब्दी राइट आंसर है। हे राम प्रमुख वचन था किसका? तो हे राम ये शब्द निकले थे महात्मा गांधी जी के मुख से। कब निकले थे बताइए कमेंट करके। एक बहुत जो है किस समय हे राम ये प्रमुख वचन महात्मा गांधी जी के मुख से निकला था। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर किस राज्य में अवस्थित है? तो अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर कर्नाटक राज्य में अवस्थित है। ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक राज्य राइट आंसर है। गोरा उपन्यास के लेखक कौन है? तो गोरा नामक जो उपन्यास है रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है। Option number C Rabindranath Tagore ji right answer है। फोर्ट विलियम का प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो फोर्ट विलियम का सबसे पहला अध्यक्ष Charles Eyre, option number A Charles Eyre प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जर्मनी और पोलैंड के बीच की सीमा रेखा क्या कहलाती है? तो जर्मनी और पोलैंड के बीच हिंडनबर्ग रेखा है। ऑप्शन नंबर सी हिंडनबर्ग रेखा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ को किसने बनवाया? तो कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा बनवाया गया। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। दोस्तों आप क्वेश्चन देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। हमने आपके लिए यही जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, उसमें आ सकते हैं gk के क्वेश्चन, और हमने दस हजार क्वेश्चन तैयार कर लिए हैं। भारत के सभी एग्जाम में तीस साल से बार बार पूछे गए ये क्वेश्चन है। इसकी हमने बना ली है पीडीएफ। अब पीडीएफ क्या है, आप मोबाइल पर पढ़ सकते हैं किताब जैसे, पूरी पीडीएफ तैयार कर ली गई है। व्हाट्सएप पर आप सभी को पीडीएफ मिल जाएगी। दस हजार gk MCQ है। सोचिए आपने दस हजार gk MCQ लगा ली तो कितने शानदार आपके जो है gk gs हो जाएगा। ये पीडीएफ आप जो है तीन सौ रुपए की है, लेकिन सभी को निन्यानवे रुपए में भी दे रहे हैं। सिर्फ निन्यानवे रुपए में आप सभी को ये पीडीएफ मिल जाएगी। और फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर, और व्हाट्सएप पर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। जो भी फोन पे, गूगल पे, पेटीएम नहीं चलाता वो अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, कहीं से भी आप चाहें जहां से रिचार्ज कराते हैं वहां से पेमेंट करके प्राप्त कर सकते हो। आप सोचिए कि आपके मोबाइल रिचार्ज जो मंथली होता है उससे भी कम दाम में हम आपको दस हज़ार क्वेश्चन दे रहे हैं। ये आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, कहीं भी निन्यानवे रुपये में नहीं मिलेंगे ये दस हज़ार gk के क्वेश्चन। तो ज़रूर इसको लीजिए और अपनी gk स्ट्रॉन्ग कीजिए। जिसको भी चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर, ये नंबर आपको पूरे वीडियो भर शो होगा, आप कभी भी कॉल करके व्हाट्सअप करके संपर्क कर सकते हैं। कॉल ना उठाओ तो व्हाट्सअप कर लेना, ठीक है। लोहा और निकल पृथ्वी के किस भाग का प्रमुख घटक है? तो लोहा और निकल ये पृथ्वी के क्रोड में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी पृथ्वी का जो क्रोड है वहां पर लोहा और निकल पाया जाता है।
चंपारण सत्याग्रह ये कब हुआ था? तो चंपारण सत्याग्रह जो हुआ था ये आपका 1917 की बात है। ऑप्शन नंबर सी 1917 राइट आंसर है। कमेंट करके बताइए 1930 में क्या हुआ था। मैं आपको दो तीन ऑप्शन दे रहा हूं। भारत छोड़ो आंदोलन, इसके अलावा आपका दो ऑप्शन दे रहा हूं। चलिए, भारत छोड़ो आंदोलन या आपका दांडी मार्च। 1930 में क्या हुआ था कमेंट करके बताइए। भारत छोड़ो आंदोलन या दांडी मार्च, कमेंट करके बताइए, देखते किस किस को पता है। संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो जो संपूर्ण क्रांति की का नेतृत्व है ये आपका किया गया था जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा। Option number C Jayaprakash Narayan ji ने संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किया। बिंदुसार का संबंध किस राजवंश से है? तो बिंदुसार जो है मौर्य राजवंश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए मौर्य राजवंश राइट आंसर है। कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? तो कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक था आपका Kanishka. Option number D Kanishka प्रश्न के लिए राइट आंसर है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय भारत में कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो दूसरे विश्व युद्ध के समय भारत में भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी भारत छोड़ो आंदोलन राइट आंसर है। ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन केपलर के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर यहां पर एक केपलर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। घाना का प्राचीनतम नाम क्या है? तो घाना का प्राचीनतम नाम आपका है गोल्ड कोस्ट। ऑप्शन नंबर एक गोल्ड कोस्ट राइट आंसर है। पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित है होती है? तो पीयूष ग्रंथि ये आपकी मस्तिष्क में स्थित होती है। ऑप्शन नंबर सी मस्तिष्क राइट आंसर है। भारत का अंतिम अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का आखिरी अंग्रेज गवर्नर जनरल था आपका Lord Mountbatten. Option number B Lord Mountbatten right answer है। परमाणु का केंद्र क्या कहलाता है? तो जो परमाणु है इसका केंद्र आपका न्यूक्लियस कहलाता है। Option number D nucleus right answer है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा इनमें से किसके द्वारा दिया गया? तो इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह का नारा था। Option number B Bhagat Singh right answer है। टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर किस देश के हैं? तो रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड से संबंधित हैं। Option number C Switzerland right answer है। बिहार का गांधी किसे कहा जाता है? तो बिहार के गांधी के नाम से जाने जाते हैं doctor Rajendra Prasad ji. Option number D doctor Rajendra Prasad ji को बिहार का गांधी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है मैं राज्य हूं किसने कहा था? तो मैं राज्य हूं ये लुई चौदहवें ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए लुई चौदहवा प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा मैं राज्य हूं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी आपकी जे जे थॉम्सन ने। Option number C J J Thomson electron की खोजकर्ता। कमेंट करके बताओ कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज किसने की थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन ई जो होता है ना आपका टोकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है टोकोफेरॉल। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। किस देश में पहली बार साम्यवादी सरकार की स्थापना की गई थी? तो साम्यवादी सरकार जो पहली बार बनी थी ये आपकी बनी थी रूस में। ऑप्शन नंबर सी रूस प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
आधुनिक भारत का मीरा किसे कहा जाता है? तो आधुनिक भारत की मीरा इस नाम से महादेवी वर्मा विख्यात हैं। Option number A Mahadevi Verma को आधुनिक भारत का मीरा कहा जाता है। रक्त का शुद्धिकरण कौन करता है? तो आपका जो रक्त है, ब्लड है, उसका जो शुद्धिकरण होता है ये किडनी में होता है। Option number B kidney right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। अच्छा, कमेंट करके बताओ हमारे शरीर में लीवर कितनी होती है और किडनी कितनी होती है? लीवर कितने होते हैं हमारे शरीर के अंदर, एक या दो? किडनी कितनी होती है, एक या दो? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अंबेडकर जी के बचपन का नाम क्या था? तो अंबेडकर जी के बचपन का नाम था आपका Bhiva. Option number C Bhiva right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। ओंग जनजाति कहां पर निवास करती है? तो ओंग जनजाति ये आपकी अंडमान द्वीप पर पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी अंडमान द्वीप पर ओंग जनजाति पाई जाती है। प्रोटॉन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? तो प्रोटॉन की खोज करता है आपके Goldstein. Option number A Goldstein प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, प्रोटॉन के खोजकर्ता। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया कि कारगिल विजय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो कारगिल विजय दिवस ये आपका 26 जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी 26 जुलाई राइट आंसर हो जाएगा। एक बात बतानी थी आपको, लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, वो बात यह है कि ये वाला क्वेश्चन देखो, इसके पहले वाला जो मैंने अभी आपको प्रोटॉन वाला बताया, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की थी, याद रखना। लेकिन उसका जो नाम दिया था, प्रोटॉन जो नाम दिया था, ये दिया था रदरफोर्ड ने। फर्क क्या है याद रखो, आप लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने, लेकिन उसको प्रोटॉन जो नाम दिया गया था, ये नाम 1917 से 1920 के बीच में दिया गया था। खोज हो गई थी अठारह सौ छियासी में, गोल्डस्टीन ने अठारह सौ छियासी में खोज की थी और उसको नाम दिया था 1920 में, किसने? रदरफोर्ड ने। याद रहेगा, समझ गए होंगे। मोहम्मद अली जिन्ना का निवास स्थान कहां पर है? तो मोहम्मद अली जिन्ना का निवास स्थान राइट आंसर हो जाएगा, ये था मुंबई। ऑप्शन नंबर यहां पर मुंबई प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निर्मल हृदय के नाम से किसे जाना जाता है? तो निर्मल हृदय जो कहा गया है मदर टेरेसा को, ऑप्शन नंबर यहां पर बी मदर टेरेसा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत के कौन एक राष्ट्रपति दार्शनिक भी थे? तो यहां पर आपको कुछ राष्ट्रपतियों के नाम दिए गए हैं, उसमें से डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी ये दार्शनिक भी थे। Option number D doctor S Radhakrishnan ji right answer है। पोखरण भारत के किस राज्य में पड़ता है, जहां पर परमाणु परीक्षण हुआ था ना पोखरण में? तो पोखरण पड़ता है आपका राजस्थान राज्य में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राजस्थान प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पोखरण में परमाणु परीक्षण प्रथम बार, सबसे पहली बार कब किया गया था? तो सबसे पहली बार परमाणु परीक्षण हुआ था आपका 18 मई 1974 को। ऑप्शन नंबर ए 18 मई 1974 प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो सीमांत गांधी के नाम से खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। Option number C Khan Abdul Ghaffar Khan, Seemant Gandhi. अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया? तो अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद 17 के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 17 प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन एक नंबर है, सिलेक्टेड क्वेश्चन है, भारत के सभी एग्जामों में 30 साल से आए हैं। आप जिस एप्लीकेशन सेंटर, ये कहां पर स्थित है? तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर ये आपकी अहमदाबाद में स्थित है। Option number A Ahmedabad right answer है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत सिख संप्रदाय को प्रदान किया गया है? तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 के तहत सिख संप्रदाय को प्रदान किया गया, option number D. Lady with the lamp के नाम से किसे जाना जाता है? तो लेडी विद द लैंप के नाम से फ्लोरेंस नाइटिंगेल फेमस है। Option number C Florence Nightingale right answer है। लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है? तो आपका जो लाइटर होता है उसमें ब्यूटेन गैस भरी जाती है। Option number A butane gas right answer है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन के जो खोज करता है ये हैं आपके जेम्स चैडविक। ऑप्शन नंबर यहां पर D James Chadwick right answer है। और वर्जिन एयरलाइन किस देश की विमान सेवा है? तो वर्जिन एयरलाइन ये आपकी ब्रिटेन की विमान सेवा है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी ब्रिटेन राइट आंसर हो जाएगा। टू बी और नॉट टू बी पुस्तक के लेखक कौन है? तो टू बी और नॉट टू बी ये पुस्तक रेयान नॉर्थ ने लिखी है। Option number D Ryan North right answer है। ईरान और इराक के बीच युद्ध कब हुआ था? तो ईरान और इराक के बीच जो युद्ध हुआ था 1980 में युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर बी 1980 में ईरान और इराक के बीच में युद्ध हुआ था, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? तो मयूर सिंहासन जो बनवाया गया था, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, शाहजहां ने मयूर सिंहासन बनवाया था। Option number D Shahjahan right answer है। शहीद आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो शहीद आजम के नाम से सरदार भगत सिंह जी को जाना जाता है। Option number D Sardar Bhagat Singh ji right answer है। कायदे आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो कायदे आजम कहा जाता है मोहम्मद अली जिन्ना को। Option number C Mohammad Ali Jinnah Quaid Azam के लिए राइट आंसर हो जाएगा। स्काउट एंड गाइड के जनक किसे माना जाता है? तो स्काउट और गाइड इसके जनक बेडेन और पॉवेल को माना जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए बेडेन और पॉवेल को स्काउट गाइड का जनक माना जाता है। डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? तो जो डायनामाइट बनाया गया था इनके नाम पर ही नोबेल पुरस्कार मिलता है। उनका नाम था अल्फ्रेड नोबेल। इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था और इनके ही नाम पर नोबेल पुरस्कार स्टार्ट किया गया था, मिलता है। राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र ये आपका नागपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी नागपुर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत के नेपोलियन के नाम से समुद्रगुप्त जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। The struggle is my life ये किसकी आत्मकथा है? तो the struggle is my life ये आपकी जो आत्मकथा है राइट आंसर हो जाएगा नेल्सन मंडेला की आत्मकथा है। Option number A Nelson Mandela प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। रेडियम की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो रेडियम के खोज करता है आपकी मैडम क्यूरी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी मैडम क्यूरी राइट आंसर है। एक्स किरण की खोज किसने की थी? तो एक्स किरणों की खोज रॉन्टजन ने की थी। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, रॉन्टजन प्रश्न के लिए एक्स किरणों के लिए बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन कब हुआ? तो स्वतंत्रता के पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जो विभाजन हुआ था 1907 में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर भी 1907 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गोरखपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो आपका जो गोरखपुर है ये राप्ती नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राप्ती नदी राइट आंसर है। उड़न परी के नाम से किसे जाना जाता है? तो उड़न परी कहा जाता है पीटी उषा को। ऑप्शन नंबर यहां पर D PT Usha right answer है। गौतम बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ? तो गौतम बुद्ध जी जो थे ये शाक्य कुल से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर बी शाक्य कुल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भाप इंजन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? तो भाप इंजन की खोज जेम्स वॉट ने की। Option number B James Watt ने भाप इंजन की खोज की। ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? तो ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से दादा भाई नौरोजी जाने जाते हैं। Option number B Dadabhai Naoroji right answer है। गोबर गैस संयंत्र का आविष्कारक, आविष्कार किसने किया? तो गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार सीवी देसाई ने किया। ऑप्शन नंबर यहां पर A CV Desai right answer है। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कहां पर हुआ था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ये कटक में जन्मे थे। ऑप्शन नंबर यहां पर डी कटक प्रश्न के लिए राइट आंसर है। वेदों की ओर लौटो ये नारा किसने दिया? तो वेदों की ओर लौटो ये नारा दयानंद सरस्वती जी का था। Option number C Dayanand Saraswati ji right answer है। सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो आपकी जो सलाल परियोजना है ये चिनाब नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी चिनाब नदी राइट आंसर है। उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया के बीच स्थित सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है? तो उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया के बीच अड़तीसवीं समांतर रेखा स्थित है। ऑप्शन नंबर बी अड़तीसवीं समांतर रेखा राइट आंसर है। देवदास उपन्यास के लेखक कौन है? तो देवदास उपन्यास शरत चंद्र चटर्जी ने इसको लिखा है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए शरत चंद्र चटर्जी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विजय विश्व तिरंगा प्यारा किसका मुख्य वचन है? तो विजय विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल गुप्त जी का मुख्य वचन है। Option number B Shyamlal Gupta ji right answer है। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? तो जो जीवन रक्षक हार्मोन है ये एड्रिनल ग्रंथि से निकलता है। ऑप्शन नंबर सी एड्रिनल ग्रंथि राइट आंसर है। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, किसने कहा था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना। मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं, भगत सिंह या सुभाष चंद्र बोस। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, भगत सिंह या सुभाष चंद्र बोस में जी में से किसने कहा था? कमेंट करके बताइए। जिसको दस हजार gk gs के पीडीएफ चाहिए, आपके एग्जाम में फंस सकते हैं उसमें से क्वेश्चन, व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिलेगी, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। नीचे दिए गए नंबर पर हाई लिख के भेज दो व्हाट्सएप पर या कॉल कर लेना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।